कि हैलो Microsoft Excel क्या आज की जिस टूटरल में हम सिखेंगे पेस्ट स्पेशल स्पेशल इन एक्सेट चले स्टार्ट करते हैं पेस्ट इस्पेशल के कुछ ऑप्शन्स यहां पर हम देखते हैं ओके फर्स्ट यहां पर हम क्या करते हैं तो कि यहां पर में जिसलिक करके कंट्रोल सी क कर देता हूं ओके नेक्स्ट यहां पर हम देखते हैं तो पेस्ट स्पेशल के जो ऑप्शन्स हैं ओके तो यहां पर हम देखे तो फर्स्ट यहां पर पेस्ट स्पेशल ओके और क्लिक करेंगे ओके फर्स्ट उप्शन हमें यहां पर जूशू कर रहा है तो कि exit कौन सा all and जै यहां पर हम select करेंगे control c okay copy करेंगे and next नहीं यहां पर हम क्या करते हैं तो okay paste and paste special अभी यहां पर करते हैं formulas and okay करेंगे तो that's print only formula अभी just यहां पर कोई भी हम number type कर रहे हैं तो just वो यहां पर हमें क्या कर देता उसका just यहां पर addition करके हमें show करेगा next option हम देखते हैं okay तो next यहां पर हम same यहां पर selection कर देंगे control c करेंगे and यहां पर हम paste and paste special वहां पर करेंगे values and उसको यहां पर करते हैं okay now see okay difference के हुआ अभी just क्या कर रहा है just only वह यहां पर जो print कर रहा हो यहां पर values print कर रहा उसकी formulas यहां पर वो print नहीं करा है next देखते हैं यहां पर formats ओके तो यहां पर हम जो select करते है control c करते हैं okay and paste special में एक जिस्ट option दिया हुआ है formats okay तो अभी क्या करेंगे हम यह cell select करेंगे that's because यहां पर कुछ format हमने दिया हुआ नहीं है okay next paste paste special and format select करके okay करेंगे see अभी देखो दस पूरा यहां पर format आगया कौन सा format okay तो जिस्ट यहां पर font bold होगे and उसके यहां पर क्या हो गया तो कि यहां पर border show करा तो यह exit हम नहीं यहां पर format दिया again यहां पर हम करते हैं तो कि next option जो में यहां पर दिया वा पेस्ट special में okay तो हम comments अगर आपने cell में comments दिया तो जिस्ट आपको only comment paste करना है तो आपको comment paste कर सकते हैं next यहां पर दिया हुआ वैलिडेशन अगर आपने सेल में वैलिडेशन दिया हुआ है तो आप क्या कर सकते हैं तो कि जिस्ट वह वैलिडेशन ही जिस्ट वहाँ पर पेस्ट करना है पटिकुलर सेल में तो वहाँ वैलिडेशन रूल्स जो भी आपने दिया वहाँ पर आप पेस्ट कर सकता है ओके ने को दस्ग पूराइब कंकिन्ट और बॉल्ड वा जन वो भी नॉबर स्प्रिंट बॉर्डर प्रिंट नहीं हुआं के संब कोलम और लह सब्सक्राइब नहीं पर एक जॉत्व निकरते हैं क्या कि न क्विट तोड़ा यह पर फॉर्म लाज एंड नमबर फॉर्मेंट इसको यहां पर मैं करता हूं कंट्रोल सी यहां पर जो मने पर सेट दिया नाओ यहां पर क्लिक करके अभी हम करेंगे आपर पेस्ट special and यहां पर this option दियावा formulas and number format okay करेंगे see यहां पर देखो formulas print हुआ यहां पर हो गया and number format number format means यह जो हमने decimal notation के साथ जो यहां पर display कर रहा है वो number format भी यहां पर क्या हो रहा है print हो रहा है okay next option यहां पर हम देखते हैं values and number format okay already selected है तो यहां पर जिसमें click करता हूं then the paste paste special अभी यहां पर option आ रहा है values and number format इसको okay करेंगे तो see यहां पर जिस क्या होगा तो कि यहां पर formulas print हो रहा था बट यहां पर देखो दिस direct क्या हो गया तो कि numbers print हुआ but with some format यह format के साथ वो number यहां पर print हो सकता है okay next यहां पर हम देखते हैं तो कि जिस options दिये हुए हमें okay कुछ operation options दिये हुए है okay चला अभी हम क्या करते हैं तो कि यहां से हम क्या करते हैं तो कि यह values मैंने यहां पर control C कर देता हूं okay control C करकी अभी यहां पर मुझे paste करना है तो यहां पर जाएंगे paste paste special ओके यहां पर operations है तो operations में यहां पर क्या करेंगे हम first aid करते हैं and okay करेंगे तो देखो जो previous value था उस में क्या हो जाएगा तो कि जो हमने value paste किया copy करके जो paste किया वहां पर aid हो जाएगा that means पहले यहां पर one था पर हम क्या कर सकते हैं this edition same way यहां पर subtraction भी कर सकता है तो paste to fish special and subtract and okay see तो यहां पर जिस क्या हो जाएगा तो कि वह यहां पर subtraction यहां पर हो सकता है and the same way आप multiplication division करना तो यह भी दोनों आप यहां पर कर सकता है ओके चला next option देखते हैं यहां पर हम देखते हैं तो के paste special option दिया हुआ है transpose करके option है यह हमने paste options में भी देखा था तो transpose क्या करेंगे यहां पर तो कि जो यह लिए हमने select किया वह रोट टू कोलम एंड कोलम टू रो पर यहां पर क्या कर देगा ट्रांस्पोर्स जो इसको यहां पर कर देगा रो को कॉलम में और कॉलम को रो में यहां पर कर सकते हैं तो यह कुछ options से paste special के जो भी आपर options है तो यहां पर हम अपने excel के अंदर use करना तो use कर सकता है thank you